दोस्तों, फिल्मी दुनिया में विलन का रोल निभाने वाले कई अभिनेताओं के बारे में हमने आपको बताया है। ठीक उसी प्रकार आज के इस वीडियो में हम बॉलीवुड फिल्मों में अधिकतर विलन का रोल निभाने वाले एक और अभिनेता के बारे में बात करने वाले हैं, जिसने कई फिल्मों में शानदार अभिनय किया है और अपने आप को एक सहायक और मशहूर विलन के रूप में स्थापित किया है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं मशहूर सहायक अभिनेता Mohan Joshi के बारे में, जिन्होंने मराठी, गुजराती, भोजपुरी और हिंदी फिल्मों में शानदार अभिनय का प्रदर्शन किया है। हिंदी फिल्मों में वो ज़्यादातर विलेन का रोल ही निभाने के लिए लोकप्रिय हैं, लेकिन कुछ सालों पहले ही वो अचानक बॉलीवुड से गायब हो गए। दोस्तों, आज हम आपको उनके शुरुआती जीवन, एक्टिंग करियर और व्यक्तिगत जीवन से रूबरू कराएंगे। इसके साथ ही उनकी ज़िंदगी से जुड़े कुछ रोचक प्रसंगों के बारे में भी बताएंगे कि क्यों उन्होंने बॉलीवुड छोड़ दिया। जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहें। उनका जन्म 4 सितंबर साल 1945 को बेंगलोर में एक मध्यम वर्गीय हिंदू परिवार में हुआ था। अपनी शुरुआती पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने Brihan Maharashtra college of commerce Pune से कॉमर्स में ग्रेजुएशन किया। कॉलेज में रहते हुए उन्होंने एक थिएटर ग्रुप ज्वाइन किया। वहीं से उनका झुकाव एक्टिंग की तरफ गया। आपको बता दें कि पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने पुणे में ही किर्लोस्कर समूह में नौकरी करना शुरू कर दिया। उसके बाद उन्होंने नौकरी छोड़ने का फैसला किया। वहां से नौकरी छोड़ने के बाद उन्होंने खुद की एक ट्रांसपोर्ट कंपनी शुरू की, जहां पर उन्होंने खुद आठ साल तक एक ड्राइवर के रूप में काम किया। लेकिन जब उनकी ट्रांसपोर्ट कंपनी में एक गाड़ी का बुरी तरह से एक्सीडेंट हो गया, तब उन्होंने कंपनी को बंद करने का फैसला किया। हालांकि कॉलेज के दिनों में उनके थिएटर ग्रुप ज्वाइन करने का उन्हें बहुत फ़ायदा हुआ, क्योंकि जब वो फाइनेंशियली क्राइसिस से गुजर रहे थे और एक बेहतर ज़िंदगी की तलाश कर रहे थे, तब उन्होंने उस थिएटर में अपना काम जारी रखा। थिएटर नाटकों में वो काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर रहे थे, जिसके चलते उन्हें लोकप्रियता हासिल हुई। हालांकि उनके जीवन का संघर्ष जारी रहा, लेकिन जब उन्होंने थिएटर प्ले कुरियसदा तिंगलम में अभिनय किया तो वो काफ़ी सुर्खियों में आ गए। उस प्ले में उन्होंने करीब हजार बार अभिनय किया। कुल मिलाकर उन्होंने करीब आठ हजार थिएटर शोज किया है। थिएटर नाटकों में उनका काम जारी रहा, लेकिन वो उससे आगे जाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने पुणे से मुंबई जाने का फैसला किया। फिल्मों में अभिनय करने का सपना लेकर आए Mohan Joshi को शुरुआती दौर में काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ा, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। थिएटर नाटकों में शानदार अभिनय करने के बाद उन्हें साल उन्नीस सौ तिरासी में एक मराठी फिल्म में अभिनय करने का मौका मिला, जिसका शीर्षक था एक डाव भूताचा। ये मराठी भाषा की एक हॉरर कॉमेडी फिल्म थी, जिसे रवि नामदे ने निर्देशित किया था, जिसमें वो सहायक भूमिका में दिखाई दिए। इसके अलावा फिल्म में दिलीप प्रभावलकर, अशोक सराफ और रंजना जैसे कई मुख्य कलाकार शामिल थे। उन्होंने करीब सत्तर से अधिक मराठी भाषा की फिल्मों में अभिनय किया है। साल उन्नीस सौ बयानवे तक वो इसी तरह मराठी फिल्मों में अभिनय करते रहे, लेकिन मराठी फिल्मों में बढ़ती लोकप्रियता के कारण उन्हें एक बॉलीवुड फिल्म से भी ऑफर आया, जिसका शीर्षक था जागृति। ये हिंदी भाषा की एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी, जिसे सुरेश कृष्ण द्वारा निर्देशित किया गया था। फिल्म में मुख्य अभिनेता और अभिनेत्री के रूप में सलमान खान और करिश्मा कपूर शामिल थे। इसके अलावा फिल्म में अशोक सर्राफ, अपराजिता, प्रेम चोपड़ा, पुनीत इस्सर, सत्यजीत जैसे कई अन्य कलाकारों ने अपनी भूमिका निभाई, जबकि मोहन इस फिल्म में ओम जी के किरदार में दिखे। फिल्म के संगीत आनंद मिलिंद द्वारा रचे गए थे, जबकि गीत को समीर ने लिखा था।
उसके बाद वो हिंदी भाषा की दूसरी फिल्म अंत में दिखाई दी है, जो कि साल उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई थी। ये भी एक एक्शन फिल्म थी जिसका निर्देशन संजय खन्ना द्वारा किया गया था। इसके अलावा फिल्म के निर्माण का काम अशोक होंडा द्वारा किया गया था। फिल्म में मुख्य भूमिका में सुनील शेट्टी दिखाई दिए, जिसमें उन्होंने विजय सक्सेना की भूमिका निभाई थी। प्रिया के रूप में उनके साथ दे रही थी सोमा अली। इसके अलावा फिल्म में कई अन्य कलाकार शामिल थे, जैसे परेश रावल, आलोकनाथ, दीपक शिर्के, रीता भादुड़ी, मकरंद देशपांडे। Mohan Joshi फिल्म में एसीपी कुलकर्णी की सहायक भूमिका में दिखाई दिए। हालांकि अभी तक उन्हें सहायक विलन का ही किरदार निभाने को मिल रहा था, लेकिन धीरे-धीरे जब दर्शकों के बीच उनकी लोकप्रियता बढ़ी तो उन्हें मुख्य विलन के रूप में भी मौका मिलने लगा। साल उन्नीस सौ पचानवे में उन्हें एक हिट फिल्म में अभिनय करने का मौका मिला, जिसका शीर्षक था हकीकत, जिसे कुक्कू कोहली द्वारा निर्देशित किया गया था। ये एक एक्शन फिल्म थी जिसमें अजय के रूप में अजय देवगन और सुधा मल्होत्रा के रूप में तब्बू दिखाई दी। फिल्म को काफ़ी लोकप्रियता मिली, दर्शकों ने फिल्म को काफ़ी पसंद किया। फिल्म में अमरीश पुरी जैसे शानदार अभिनेता थे। इसके अलावा जॉनी लीवर, अरुणा ईरानी जैसे कई अन्य कलाकार भी शामिल थे। फिल्म की कहानी और इसके गाने लोगों को काफ़ी पसंद आए। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली ग्यारहवीं फिल्म बन गई। Mohan Joshi को इस फिल्म से दर्शकों की नज़र में आने में काफ़ी मदद मिली। इसके अलावा उन्होंने कई और फिल्मों में अभिनय किया, जैसे ऐलान, गोपी किशन, हलचल, गुंदराज, गद्दार, माफिया, भीष्मा, लोहा, भाई, आक्रोश, सलाखे, मासूम, हसीना मान जाएगी, क्रोध, गंगाजल, इश्क। इसके साथ ही उन्होंने भोजपुरी में जन्म जन्म के साथ और गुजराती में हमीर जैसी फिल्मों में भी अभिनय किया है। साल उन्नीस सौ सत्तानवे में आई फिल्म इश्क में वो नजर आए, जिसमें आमिर खान, जूही चावला, अजय देवगन और काजोल जैसे कलाकार मुख्य भूमिका में नजर आए। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। उसके बाद साल उन्नीस सौ निन्यानवे में आई फिल्म वास्तव में उन्होंने शानदार अभिनय का प्रदर्शन किया, जिसे महेश मांजरेकर ने निर्देशित किया था। ये एक एक्शन फिल्म थी जिसमें मुख्य भूमिका में संजय दत्त दिखाई दिए। फिल्म को दर्शकों ने काफी पसंद किया, जो बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई, जिसे साल दो हज़ार तेरह में भोजपुरी में तोहरा के ठोक देव में डब किया गया था। दोस्तों, एक इंटरव्यू में जब उनसे बॉलीवुड में काम करने के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मैंने हिंदी फिल्मों में काम करना बंद कर दिया है। बॉलीवुड आज रिश्तेदारों से भरा पड़ा है। बहुत सारे नौसिखिए हिंदी फिल्मों में अभिनय कर रहे हैं। इसके अलावा यहाँ बहुत सारे ग्रुप हैं। मेरे जैसे एक्टर्स के लिए यहाँ कोई जगह नहीं है और आजकल हीरो भी विलेन का रोल करता है, इसलिए हमारे पास कोई काम नहीं है। मैंने कई भोजपुरी फिल्मों में काम किया है। मुझे ये भाषा काफ़ी प्यारी लगती है और भोजपुरी फिल्मों में काम करने में मज़ा भी आता है। दोस्तों, अक्सर फिल्मी सितारों को किसी न किसी विवाद से घिरा हुआ देखा जाता है। ठीक उसी प्रकार Mohan Joshi भी विवादों से घिरे थे। दरअसल साल 2013 में वो अभिनेता चेतन दलवी के साथ नासिक के कुछ स्थानीय लोगों के साथ दुर्व्यवहार करने के लिए खबरों में आए थे। कहा जाता है कि वो नशे में थे और स्थानीय लोगों द्वारा उन्हें पीटा भी गया था। इस घटना के अगले ही दिन उन्होंने अखिल भारतीय मराठी नाट्य परिषद के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था।
उनके निजी जीवन की बात करें तो वह विवाहित हैं। उनकी पत्नी का नाम ज्योति जोशी है, जिससे वो पूना में ही मिले थे। उनका एक बेटा है जिसका नाम रोहन जोशी है, जिसके बारे में अधिक जानकारी नहीं है। उनके ग्रैंड चिल्ड्रन भी हैं, लेकिन उनका नाम पब्लिक डोमेन में उपलब्ध नहीं है। दोस्तों, उनके पिता भारतीय सेना में कार्यरत थे, जबकि उनकी माता का नाम माहिर जोशी है। हालांकि दोनों ही अब इस दुनिया में नहीं हैं। इसके अलावा उनके बारे में अधिक जानकारी नहीं है। कहा जाता है कि उनके दो भाई भी हैं, लेकिन उन्होंने उनके बारे में कभी जिक्र नहीं किया। फिल्मी दुनिया में उनके महत्वपूर्ण योगदान और शानदार अभिनय के लिए उन्हें कई पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है, जैसे साल उन्नीस सौ निन्यानवे में फिल्म घर बाहर में एक भ्रष्ट राजनेता के शानदार ढंग से प्रदर्शन करने के लिए उन्हें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसके अलावा फिल्म वास्तव में एक नकारात्मक भूमिका में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए उन्हें अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म अकादमी पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया। साल 2021 में जी मराठी ने उन्हें मराठी और बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में लगभग पचास वर्षों के सफल समापन के लिए अपने सर्वोच्च पुरस्कार जीवन गौरव पुरस्कार से सम्मानित किया। दोस्तों, Mohan Joshi फिल्मों के एक मंझे हुए अभिनेता हैं जो अपने नेगेटिव किरदार के लिए बॉलीवुड फिल्मों में जाने जाते हैं, लेकिन जैसा कि उनका मानना है अब उन्हें बॉलीवुड फिल्मों में काम करने में कोई दिलचस्पी नहीं है, इसलिए अब वो हिंदी भाषा की फिल्मों में नजर नहीं आते हैं। लेकिन इस बात को बिल्कुल झुटलाया नहीं जा सकता कि उन्होंने हिंदी भाषा की फिल्मों में शानदार अभिनय किया है। वर्तमान में वो करीब सतहत्तर साल के हो चुके हैं और अभी भी अपने अभिनय से दर्शकों को रोमांचित करने में कोई कसर नहीं छोड़ते हैं। एक शानदार विलेन के रूप में उनके चाहने वाले उन्हें हमेशा याद करते रहेंगे। हम उनकी अच्छी सेहत की कामना करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आपको उनकी ये जीवनी पसंद आई होगी। अगर आप उनकी अदाकारी और उन्हें पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही अनसुनी जीवनी के बारे में जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।